सब्सक्राइब कीजिए the_perfect_classes चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
And the_perfect_classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 22 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 6 की worksheet है, सब्जेक्ट है इंग्लिश। 14 दिसंबर 2020 की worksheet है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ क्लास टीचर लिख लेंगे। लेसन है बच्चों फेयर प्ले। क्वेश्चन 1 देखते हैं हम। Read the question and write the answer in the space provided. आपको क्वेश्चन को पढ़ना है और आंसर को ये जो स्पेस दिया हुआ है इसमें लिखना है, ठीक है। Who is your best friend, तो यहाँ पर आपको अपने बेस्ट फ्रेंड का नेम लिखना है, ठीक है। कुछ भी नाम लिख सकते हैं आप, जो भी आपको पसंद हो। जैसे मेरी एक फ्रेंड है निशा, तो मैंने निशा का नाम लिख दिया, आप कुछ भी नाम लिख देना, ठीक है। What do you like the most about your best friend, आपको अपने बेस्ट फ्रेंड के बारे में सबसे अच्छी चीज़ क्या पसंद है? तो देखिए यहाँ पर आप लिख सकते हैं ऑनेस्टी, ईमानदारी, ठीक है। मैंने ऑनेस्टी लिख दिया जो मुझे अपने फ्रेंड में पसंद है। अब यहाँ पर where does your best friend live, आपका जो बेस्ट फ्रेंड है कहाँ रहता है, तो मैंने दिल्ली लिख दिया, दिल्ली में ही रहता है हमारा बेस्ट फ्रेंड, ठीक है। Which is your best friend favourite subjects, एक आंसर यहाँ देना है कि आपके जो सबसे अच्छा दोस्त है उसका सबसे फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, तो मैंने यहाँ लिख दिया मैथ्स। आप इंग्लिश या जो कुछ भी है वो लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, what does your best friend like to eat, आपके बेस्ट फ्रेंड को खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है, तो मैंने लिख दिया पिज़्ज़ा। आपके फ्रेंड को जो सबसे ज़्यादा पसंद हो आप वो लिख देना। और यहाँ पर भी बच्चों जो आपके फ्रेंड का नेम हो है ना, तो आप वो लिख देना जो भी आपके बेस्ट फ्रेंड का नेम है, ठीक है। और बाकी ये चारों चीज़ जो मैंने लिखी है ये आप सेम भी लिख सकते हैं, डिफरेंट भी लिख सकते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू योर चॉइस। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में। On the basis of your reading of the passage, Jammu Sheikh and Algu Chaudhary were good friends. Jammu Sheikh और अलगू चौधरी जो थे अच्छे दोस्त थे। So strong was their bond of friendship that that when either of them went away from the village, the other looked after his family. दोनों में इतनी अच्छी दोस्ती थी कि जब उनमें से कोई एक कहीं बाहर जाया करता था या गांव से दूर जाया करता था तो दूसरा उसके परिवार की देखभाल किया करता था। Both were greatly respected in the village. दोनों का ही गांव में बहुत अधिक सम्मान किया जाता था। Jumman had a had an old aunt who had some property. Jumman की एक बूढ़ी आंटी थी जिनके पास कुछ संपत्ति थी, प्रॉपर्टी थी। This she transferred to him on the understanding that she would stay with him and he would look after her.
और उसने जो उनकी आंटी थी उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी जुम्मन के नाम पर कर दी इस समझबूझ के साथ, मतलब आपस में ये बात तय करके कि वो उनके साथ ही रहेंगे हमेशा और वो उनकी देखभाल करेंगे। ठीक है, इसके बदले में उन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टी क्या थी उनके नाम कर दी। The arrangement worked well for a couple of years. कुछ सालों तक तो उनके बीच में ठीक रहा सब कुछ। Then the situation changed, लेकिन कुछ समय के बाद स्थिति बदल गई। Jumman and his family were tired of the old relative. Jumman और उसका परिवार उन बूढ़ी रिश्तेदार से परेशान आ गया था। Jumman became as indifferent to her as his wife. Jumman थोड़ा अलग था, जैसे कि उसकी वाइफ थी उससे थोड़ा डिफरेंट था। Who grudged even the little food that the old lady wanted every day, क्योंकि वो प्रत्येक दिन उसे खाने में कम भोजन दिया करती थी। जो बूढ़ी महिला थी उन्हें कम भोजन दिया करती थी। She swallowed these insult along with her food for a months. कुछ समय तक तो उन्होंने अपना अपमान एक भोजन की तरह कुछ महीनों तक तो निगल लिया, मतलब सहन कर लिया। But patience has its limit, लेकिन सहनशीलता की अपनी एक सीमा होती है। Now fill in the blanks. अब आपको ब्लैंक फिल करने। You can take help from the box below. आप इस बॉक्स में से देखकर नीचे फिलअप में भर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा? एंड वर गुड फ्रेंड्स, कौन थे अच्छे फ्रेंड्स? यहाँ पर आएगा जुम्मन शेख, यहाँ पर आप लिख देंगे अलगू चौधरी। ठीक है, Jumman Sheikh and Algu Chaudhary were good friends. Jumman Sheikh और अलगू चौधरी अच्छे दोस्त थे। Jumman had an old aunt who had some property. Jumman की एक बूढ़ी आंटी थी जिनके पास कुछ संपत्ति थी। Jumman became as different to his aunt as his wife. Jumman थोड़ा इंडिफरेंट था, अलग था, ठीक है, किसकी तुलना में? अपनी पत्नी की तुलना में, अपनी आंटी के लिए। Jumman and his family were tired of the old relatives. Jumman और उसका परिवार जो था बूढ़ी रिश्तेदार से परेशान आ गया था। Jumman's aunt swallowed the insult along with her food. यहाँ पर आएगा food for a few months, कुछ महीने तक, ठीक है, अपने खाने के साथ होने वाली जो उनके खाने के साथ जो बेइज्जती होती थी उन्हें कम खाने के लिए दिया जाता था, वो कुछ टाइम तक तो उन्होंने उस बात को सहन कर लिया, अपने अपमान को। ठीक है, अब इतना ही था आज की worksheet में। अब नेक्स्ट worksheet में देखेंगे इसे। तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.